बीजेपी घोषणा पत्र समिति की पहली बैठक आज, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में होगी मीटिंग। शराब नीति घोटाला मामले में कोर्ट में होगी सीएम केजरीवाल की पेशी, आज खत्म हो रही है ईडी की रिमांड। केजरीवाल की कस्टडी नहीं मांगेगी ईडी, थोड़ी देर में rouse avenue court में केजरीवाल की होगी पेशी। सीएम केजरीवाल को पद से हटाने की याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई, जेल से आदेश या निर्देश जारी करने पर रोक लगाने की मांग। बीआरएस नेता के कविता की जमानत याचिका पर सुनवाई आज, दिल्ली शराब नीति घोटाला मामले में कविता की हुई है गिरफ्तारी। ज्ञानवापी परिसर के व्यास तहखाने में पूजा अर्चना के खिलाफ मुस्लिम पक्ष की याचिका आज सुप्रीम कोर्ट करेगा सुनवाई। झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की भी याचिका सुप्रीम कोर्ट में, हाईकोर्ट के फैसले को दी गई है चुनौती। कोर्ट ने विधानसभा के बजट सत्र में भाग लेने की मांगी गई थी इजाजत। लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य को सारण लोकसभा सीट से मिला आरजेडी का टिकट, आज पूजा पाठ के साथ किया चुनावी अभियान का आगाज। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना को 90 साल हुए पूरे, मुंबई में कार्यक्रम का आयोजन, प्रधानमंत्री मोदी करेंगे शिरकत। राजस्थान के दौरे पर गृहमंत्री अमित शाह जोधपुर में लोकसभा की कोर कमेटी के साथ करेंगे बैठक। 6 अप्रैल को बीजेपी मनाएगी पार्टी का स्थापना दिवस, देश भर में होगा कार्यक्रमों का आयोजन। देश के 4 राज्यों पश्चिम बंगाल, असम, मिजोरम और मणिपुर में अचानक बदला मौसम का मिजाज, तूफान और बारिश ने मचाई भयंकर तबाही। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी में तूफान का कहर, 5 लोगों की गई जान, 100 से ज्यादा लोग घायल हुए। सीएम ममता ने घायलों का हाल जाना, पीएम मोदी ने भी जताया दुख। असम में भारी बारिश से जनजीवन हुआ प्रभावित, कई जगहों पर पेड़ उखड़े, कई घरों को भी पहुंचा नुकसान। मणिपुर के कई इलाकों में भी बारिश से आई तबाही, भारी बारिश से जनजीवन हुआ अस्त व्यस्त। झारखंड के रांची में मौसम ने ली करवट, तेज आंधी तूफान से गिरे पेड़, गाड़ियों के टूटे शीशे, लोगों की बढ़ी परेशानी। मौसम विभाग ने पूर्वोत्तर के लिए जारी किया ऑरेंज अलर्ट, भारी बारिश होने का अनुमान। आज से वित्त वर्ष 2024-25 की हुई शुरुआत, देश में बड़े हुए बदलाव, एसबीआई के डेबिट कार्ड का बढ़ाया गया चार्ज। एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतें होंगी तय, एनपीएस में लॉगिन का बदला जाएगा तरीका। पैन कार्ड को आधार से लिंक करने की डेडलाइन भी हुई खत्म, अब आधार से लिंक करने पर देना होगा जुर्माना। ओएमसीज ने घटाए हवाई ईंधन के दाम, कीमतों में करीब 503 रुपए प्रति लीटर की राहत दी गई, नई दरें आज से लागू।
हाईवे टोल की नई दरें भी आज से नहीं हो पाएंगी लागू। आचार संहिता के चलते लिया गया यह फैसला। फिलहाल पुरानी दरों से ही वसूला जाएगा टोल टैक्स। दिल्ली के जगतपुरा इलाके में घुसा तेंदुआ। तेंदुए के हमले में 5 लोग घायल हुए। वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। आईपीएल मुकाबलों में पहली जीत की तलाश में मुंबई इंडियंस शाम 7:30 बजे वानखेड़े स्टेडियम में राजस्थान रॉयल्स से होगा मुकाबला।
Zee News.